नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज सवाल उन विपक्षी पार्टियों से जो 2024 को लेकर विपक्षी एकता की बात तो जरूर कर रहे हैं, पर उस एकता में एकता नहीं बल्कि दरार ज्यादा नजर आ रही है। हरियाणा से विपक्षी एकता का शंखनाद किया गया, पर इस रैली से कई बड़े विपक्ष के नेता ने किनारा कर लिया। सबसे बड़ा नाम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी का है। इनेलो की रैली में ममता बनर्जी की अनुपस्थिति ने कई सवाल पैदा कर दिए हैं। सवाल ये अहम है कि पीएम नरेंद्र मोदी की सरकार के खिलाफ विरोधी पार्टियां एकजुट हुई तो ममता बनर्जी ने आखिर क्यों बनाई दूरी? क्या है ममता बनर्जी का प्लान? आज इसी पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
ममता बनर्जी जो खुद विपक्षी एकता की बात किया करती थी, पर अचानक से उनको क्या हुआ कि वो इस मुहिम से किनारा अपने आप को करती नजर आ रही हैं?
देखिए, बड़ा खेल हो रहा है, आपस में ही गुत्थम गुत्थी, कौन किसको कहां पे किस वक्त चाकू भोंक दे पीठ के ऊपर, ये पता नहीं है।
हम्म। जी।
राजनीति में कोई किसी का दोस्त नहीं, कोई किसी का दुश्मन नहीं, सब अपना अपना खेल खेलते हैं।
हम्म।
कल दो घटनाएं हुई। एक Fatehabad में तथाकथित विपक्षी एकता की एक रैली, और दूसरा रैली के बाद sonia gandhi के यहां लालू यादव और nitish kumar की मुलाकात।
जी। बिल्कुल।
अब जो घटना बाद में हुई उसको पहले जरा सा समझ लेते हैं क्या हुआ। राजनीति इशारों में होती है। मुलाकात करके वो बाहर निकले, कांग्रेस पार्टी की तरफ से कोई बयान नहीं आया। बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग होती तो साथ में कांग्रेस का कोई प्रवक्ता होता जो मीडिया को ब्रीफ करता कि ये हमारी बातचीत हुई।
बिल्कुल।
दो लोग बाहर आए और दोनों अलग-अलग भाषा बोल रहे थे।
हम्म।
Nitish Kumar ने कहा कि हमारी बातचीत चल रही है, बाद में दिखाएंगे। और जो बॉडी लैंग्वेज था, हाथ वाथ इधर उधर का, इसका मतलब है कि अंदर कुछ गड़बड़ झाला हुआ है।
जी।
वो ये कह रहे हैं कि भाई विपक्षी एकता की बात हमसे हुई, सब लोग यही चाहते हैं, और इधर उधर की बातें Nitish Kumar ने झुठलाने की कोशिश की कि बाद में बातचीत होगी तो उनका अध्यक्ष का अध्यक्ष का इलेक्शन कब है? अभी एक महीने के आसपास का समय है, 16-17 तारीख को।
जी।
लालू यादव क्या बोल रहे हैं कि 12-13 दिन के बाद फिर मुलाकात करेंगे।
आज बात नहीं बनी लगता है।
बात नहीं बनी, नीतीश कुमार का कांड हो गया, क्योंकि बातचीत के दौरान ही लालू यादव ने पोल पट्टी खोल दी, क्योंकि उन्होंने एक शब्द कहा, एक सेंटेंस, उससे पूरी कहानी समझ में आ गई कि अंदर क्या हुआ। लालू यादव ने कहा कि मैडम से मुलाकात हुई, बीजेपी भगाओ देश बचाओ पे बातचीत हुई और हमने मैडम को कहा कि कांग्रेस पार्टी को आगे आना चाहिए, कांग्रेस पार्टी सबसे बड़ी पार्टी है। मतलब राहुल गांधी प्रधानमंत्री का चेहरा होंगे। ये क्या करेंगे नीतीश कुमार? घंटी बजाएंगे?
लेकिन उन्होंने इनेलो की रैली को संबोधित करते हुए नीतीश कुमार ने कहा कि मैं तो प्रधानमंत्री का उम्मीदवार नहीं हूं।
अच्छा, वो उन्होंने कह दिया कि भाई प्रधानमंत्री बनने का मैं मेरा मेरा कोई आ, इच्छा नहीं है। और टेलीविजन के ऊपर जितना भी वहां पब्लिक ओपिनियन हो रहा था अलग अलग चैनलों का, खास करके कांग्रेस समर्थित चैनल में, वो कह रहे भाई कि अगला चीफ प्राइम मिनिस्टर कौन होना चाहिए, तो नीतीश कुमार होना चाहिए। आपको प्रधानमंत्री नहीं बनना है, बिहार में पोस्टर हर जगह पाट दिए हो कि बिहार ने देखा अब देश देखेगा। भाई ये आपके प्रवक्ता बोल रहे हैं कि प्रधानमंत्री का चेहरा जो है नीतीश कुमार से बेहतर लीडर कोई नहीं है देश के अंदर में। तो ये जो 60 साल के ऊपर के जितने राजनीतिज्ञ बचे हैं ना देश में, जो सेवेंटीज में जिन्होंने राजनीति शुरू की, दिमाग सठिया गया है इन लोगों का। इन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि अब ये चालाकी खत्म हो गई। प्रधानमंत्री बनना है, तुम्हारे क्या क्या डीड्स हैं, व्हाट आर योर अचीवमेंट्स, क्या है तुम्हारे पास प्लान, देश को आगे लेके जाना है, उसके लिए तुम्हारे पास कोई पॉजिटिव प्लान है या नहीं है, कोई नीति है, कोई योजना है, कोई दर्शन है, कुछ है नहीं। बीजेपी को हराना है और सारे लोग तुमको वोट दे देंगे, उन्हें अजीबो गरीब स्थिति है। और इस वजह से ये जो विरोधाभास आपस में इन लोगों का है, तो वो तो फेल हो ही गया। नीतीश कुमार से साफ साफ कह दिया गया कि भाई राहुल गांधी हमारे तरफ से होंगे। sonia gandhi ने कह दिया कि आप इसमें क्या मदद कर सकते हैं ये बताइए, क्योंकि हमारा अध्यक्ष का इलेक्शन हो रहा है, उसके बाद हम लोग बहुत ही एग्रेसिवली राहुल गांधी को प्रधानमंत्री के रेस में डालने वाले हैं।
मैं कौन तो खामखा। और नीतीश कुमार की आज जो घोर बेइज्जती हुई उसका आकलन आप आसानी से लगा सकते हैं कि किस तरीके से sonia gandhi ने बाद में, लेकिन इस पूरे प्लान को Fatehabad में विपक्षी एकता की जो रैली हुई उसको पहले ही इस बैलून को पंचर कर दिया ममता बनर्जी ने।
कैसे?
अब वहां पे बड़े-बड़े लीडर्स को जाना था। अब देखिए जो लैंग्वेज जो होता है, नीतीश कुमार चौटाला को कह रहे कि हम आपके पैर को पकड़ते हैं, पैर पकड़ के मैं कहता हूं कि इस बार सब लोग एक साथ हो जाइए। ये कोई मीडिया वाला नहीं बताएगा। 2013 में भी ऐसे ही यही देवीलाल के पुण्यतिथि के ऊपर, वो तारीख भी 26 अक्टूबर था, जब वहां मीटिंग हुई थी वो जिंद में हुआ था, और ऐसे ही प्रधानमंत्री के लाल साहब लेकर के ये आए थे। क्या हुआ था? ढाक के तीन पात। ममता बनर्जी समझ गई है नीतीश कुमार जो है वही पुराना खेल, भाई ऐसा कोई सगा नहीं जिसको नीतीश ने ठगा नहीं। तो वो ममता बनर्जी ने क्या किया, ममता बनर्जी ने कह दिया कि भाई हम नहीं आएंगे, हम नहीं आएंगे मतलब तारीख आपने गलत चुन लिया। बहानेबाजी देखिए, क्यों नहीं आ रही, वहां Sharad Pawar बैठा हुआ तो नहीं आएंगे। आपने एक झटके में नीतीश कुमार का ये जो पूरा गुब्बारा जो था वो खत्म कर दिया। क्या किया आपने? आपने एक एमएलए को वहां भेज दिया, कोई गुप्ता, विवेक गुप्ता एमएलए को। भाई लोकसभा में भी आपको पार्टी का जो लीडर है उसको भेज दिया होता, किसी बड़े मंत्री को भेज दिया होता, अभिषेक बनर्जी को भेज दिया होता, अगर आप मालिया में नहीं आ सकते तो आपने एक एमएलए को भेज दिया, छोटे जाओ देख लो क्या है, बताना क्या हुआ वहां। और इसलिए तमाम लीडर्स जिन लोगों ने वहां भाषण दिया, किसी ने न केजरीवाल का नाम लिया न ममता बनर्जी का नाम लिया नीतीश कुमार के भाषण में, क्योंकि वो सिग्नल मिल गया कि दूसरा बस उद्धव ठाकरे को भी आना था, उन्होंने कहा कि कौन से इस पचड़े में फंसे, भेज दो किसी को। आदित्य ठाकरे आ गए होते तो बात समझ में आती, आरजेडी भी नहीं आती, लेकिन चूंकि मुख्यमंत्री वहां पे आ रहा है, फिर sonia gandhi से मिलने भी जाना है, ऐसा ना दिखे दुनिया को कि अभी जुमे जुमे चार दिन हुए नहीं सरकार में और nitish kumar और आरजेडी का रास्ता अलग अलग हो गया।
जी।
तो tejashwiyadav भी छोटा भाषण, कोई इनसिग्निफिकेंट बात, हाँ हाँ बीजेपी को हराना है। और कोई बड़ा नेता आया? केसीआर आए, स्टालिन आए, ऐसे तो लंबी चौड़ी बात हो रही थी।
नहीं। जी।
वहां कौन कौन नजर आया? तो Sharad Pawar, सुखबीर बादल और ये थके हारे टायर्ड एंड रिटायर्ड येचुरी और nitish kumar, ये कुछ पार्टियां थी। Sharad Pawar की स्थिति अपनी खराब है और Sharad Pawar के आने की वजह से ममता बनर्जी, ममता बनर्जी के साथ दिक्कत क्या है? Mamta Banerjee she plays too straight, वो सीधा सीधा राजनीति करती है।
जी।
अभी हुआ क्या, आप इस बैकग्राउंड को भी समझ लीजिए। राष्ट्रपति का चुनाव होना था, Sharad Pawar ममता बनर्जी को फोन करके कहते हैं कि दिल्ली में आप एक मीटिंग कीजिए और हमारे घर में कीजिए और राष्ट्रपति के चुनाव के लिए हम तैयार हैं।
जी।
ममता बनर्जी मिलने भी गई थी, भाई वहां पे मिलने गई थी, राहुल गांधी के खिलाफ उन्होंने मोर्चा खोल दिया था, बगल में Sharad Pawar खड़े और बगल में संजय राउत जो अभी जेल में है, और उन्होंने कह दिया कि कांग्रेस पार्टी जो है वो इनडिसाइसिव है, राहुल गांधी ठीक नहीं है, और Sharad Pawar ने भी कहा ठीक है ठीक है ठीक है। और उसके बाद ये सिलसिला शुरू हुआ, भाई राष्ट्रपति का चुनाव आया, सब कुछ तय हो गया कि Sharad Pawar विपक्षी एकता का एक बड़ा स्तंभ बन के वो राष्ट्रपति का चुनाव लड़ेंगे।
जी।
लेकिन ऐन मौके पे, जो मैंने कहा ना कि ये सेवेंटीज के जो शातिर, कौन किसको कहां छुरी मारेगा कोई पता नहीं, ऐन मौके पे
जी।
ममता बनर्जी को इन लोगों ने डिच कर दिया। Sharad Pawar बोले कि नहीं नहीं मैं नहीं लड़ूंगा। अब ममता बनर्जी को तो आगे बढ़ा दिया इन लोगों ने, चढ़ा दिया पेड़ के ऊपर और सीढ़ी लेके भाग गए। तो ममता बनर्जी गुस्सा में, तो उन्होंने कहा यशवंत सिन्हा फिर लड़ेगा। कोई उम्मीदवार पे तय ही नहीं हो पाया कौन भाई, चलो भाई बलि का बकरा यशवंत सिन्हा को बना देते हैं। अब ममता बनर्जी तो ये भी ये भी सोचना पड़ेगा ना कि ममता बनर्जी वैसे लोगों के साथ जाए और बीजेपी से आप लगातार प्रेसिडेंट का भी इलेक्शन हार जाएं, वाइस प्रेसिडेंट का भी इलेक्शन हार जाएं और सब कुछ में हारते हुए आप फिर बीजेपी से लड़ते हुए कैसे नजर आएंगी? तो ये सारी चीजें को माने ये आकलन करते हुए ममता बनर्जी ने कहा कि हम नहीं आएंगे। और वजह वो उधर जो बैठे हुए Sharad Pawar.
Sharad Pawar
दूसरा एक और सिग्नल उन्होंने दे दिया। अब ये सिग्नल कितना सिग्निफिकेंट है समझ में नहीं आ रहा। अभी वो पिछली बार आई थी दिल्ली, तीन दिन के लिए आई और चार बार मोदी से मुलाकात हुई है,
जी, तारीफ भी की है
और वापस जाकर के मोदी जी की तारीफ भी कर दी।
जी।
अरे राम, ये क्या होगा? ये तो खेला हो रहा है। ममता बनर्जी के खेल में ये सब क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि ममता बनर्जी को यह समझ में आ गया है कि चाहे वो Sharad Pawar हो, चाहे वो लालू यादव हो, चाहे वो Nitish Kumar हो, इनकी जो हैसियत है वो दस जनपथ में नाक रगड़ने के अलावा इनकी कोई हैसियत नहीं है।
जी।
क्योंकि sonia gandhi ने इन लोगों को बिहार में उलझा दिया है, फंसा दिया है कि कांग्रेस के का समर्थन आपने दे दिया, वहां वहां Nitish Kumar मुख्यमंत्री बने हुए हैं, तो उसको वहीं पे वो घेरने के लिए, और इसलिए ये सारी चीजें जानते समझते हुए एक और आदमी ने Nitish Kumar को झटका दिया।
जी।
वो ममता बनर्जी के साथ अच्छा कोऑर्डिनेशन में चल रहे हैं, उनका कोऑर्डिनेशन बड़ा अच्छा चल रहा है, जिसके लिए ममता बनर्जी प्रचार करने के लिए भी आ गई थी। कौन? अखिलेश यादव।
जी।
उनको भी निमंत्रण था, नहीं पहुंचे। खबर यह थी कि मुलायम भी आएंगे और नीतीश और अखिलेश भी आएंगे, न मुलायम आए न अखिलेश आए।
जी।
तो कहने का मतलब यह है कि ये जो कल जो बवाल मचा, ममता बनर्जी ने सिंगल हैंडेडली
हम्म।
इस पूरे खेल को फेल कर दिया। और जो बची खुची इज्जत जो थी, जो प्लान था Nitish Kumar का, उसे sonia gandhi ने चौपट कर दिया। विपक्षी एकता नाम की कोई चीज नजर आ नहीं रही। एक चीज नजर आ रहा है
जी।
कि जो तमाम लोग इधर उधर मुंह मार रहे हैं, अंत तो गत्वा इनको कांग्रेस के दरवाजे पे ही जाना पड़ेगा। ये Sharad Pawar राहुल गांधी की जय जयकार करेंगे, ये Nitish Kumar राहुल गांधी की जय जयकार करेंगे, ये लालू यादव और Tejashwi Yadav ये शुरू से जय जयकार करते आ रहे हैं तो अभी भी जय जयकार करेंगे। तो ये जो कुछ ख्वाबों की दुनिया में ये जो पेड़ के ऊपर चढ़ के ये जो अजान दे रहे हैं Nitish Kumar, वो बड़ा अनटाइमली है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो मकसद 2024 है। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले विपक्ष एकजुट होना शुरू हो गया है। हरियाणा के Fatehabad में इनेलो की बड़ी रैली आयोजित की गई। चौधरी देवीलाल की जयंती के अवसर पर इस रैली का आयोजन किया गया, जिसमें Nitish Kumar, Tejashwi Yadav, Sharad Pawar, शिवसेना के अरविंद सावंत, सुखबीर बादल, Sitaram Yechury से लेकर कई बड़े विपक्ष के नेता नजर आए, पर ममता बनर्जी गायब रही, जो कई सवाल खड़े कर रहा है। आप अपनी राय कमेंट करके जरूर लिखें। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।